नमस्कार दोस्तों एक बाइफिर्स वागात आपका एक्जाम गुरु एकेडमी के आपिसेल यूट्वी चैनल पे आज हम चर्चा करेंगे 20 जनवरी 2018 के करेंट एफिर्स पे इसको लाइक कर दीजिए और लाइक करने के बाइसको सेयर भी कर दीजिए ताकि और लोग भी इस करेंट एफिर्स सेजन को देखके इससे लाबावानित हो सके तो इस टार्ट गरते हैं पहले पॉइंट से पहला पॉइंट है आश्ट्रेलिया ग्रूप यानि की AG तो आएए जानते हैं AG और इससे सम्मतित क्या निव ज़ा और किस प्रकार के प्रशन हासे एक्जाम में पूछे जाएंगे भारत आस्ट्रेलिया समूँ एजी का 43 सदस से बना यानि कि इंडिया बिकेम the 43rd member of आस्ट्रेलिया ग्रूप एजी देखे जो आस्ट्रेलिया ग्रूप है यानि कि एजी है ये जो है एक परमाडू और प्रसार की मातपूर व्योस्था है और इसका मकसद है कि निर्यातों से रासानी क्यास जैविक हत्यारों का विकास न होसके तो आपको यहाँ पर याद रखना है कि आस्ट्रेलिया ग्रूप जो है ये पहले 42 दिसों का एक समूँ था लेकिन अब भारत इसका 43 सदस से बन गया ठीक है यानि कि 43rd मेंबर बन गया है आस्ट्रेलिया ग्रूप का तो देखे यहाँ पर आपसे एक्जाम में दो प्रस्ण पुछा जाएगा पहला प्रस्ण तो यह पुछा जाएगा कि भारत जो है आस्ट्रेलिया ग्रूप का कौन से नंबर का मेंबर बना है तो भारत जो ह मकसद है जो रासाइनिक और जैवी खतियार इसके निर्यात को सुनिश्चित करना ताकि ये जो है गलत हाथों में ना पहुचे यानि कि किसी आतंकी समों को जो है रासाइनिक खतियार और जैवी खतियार ना मिले यानि कि biological और chemical weapons जो है ये किसी terrorist group को ना मिले ताकि इसका दुरुपयोग ना हो सके और देखिए एक मुखे बात यह है कि जो चीन है ठीक है ये आस्ट्रेलिया group का सदस्य नहीं है तो इसके बारे में भी आपसे एक्जाम में एक प्रश्ण और पूछा दा सकता है तो आपको जो है ये दो additional facts और याद रखने है अगला point है FIFA अब देखते हैं FIFA से जोड़ी क्या नहीं हुझा है देखिए इससे एक प्रश्ण exam में जरूर बनेगा तो आप जो है बहुत त्यान सुनिएगा भारती football team FIFA की नविंतम ranking में तीन अस्थानों की सुधार के साथ 102 अस्थान पर पहुँच गई है और पहले जो है यानि की 2017 में भारत जो है 105 अस्थान पर था यानि की the Indian football team has climbed three places to reach 102nd place in the latest FIFA rankings तो देखिए आपको याद रखना है की भारत जो है FIFA की नविंतम ranking यानि की 2018 की ranking में 102 अस्थान पर आ गया है और 2017 में 105 अस्थान पर था तो exam में यहाँ पर एक प्रस्ण आपसे सीधे सीधे पुचा जाएगा की हाल ही में FIFA जारी की गई नविंतम ranking में भारतिय फुटबाल टीम किस अस्थान पर है तो भारत जो है Belgium है तो देखिए इसमें महतपूड क्या है महतपूड है Germany का ranking और भारत का ranking यह की Germany जो है top पर है यानि कि पहले अस्थान पर जर्मनी है और भारत जो है 102 अस्थान पर है तो आपको यार रखना है कि FIFA की नविंतम ranking में भारत जो है 102 चोडवे अप्तान पे है और जर्मानी जो है टॉप Ahmed पे है और एक और मुख़्वात है कि भारत यह ACI डेसों के रैंकिंग में 14 अप्तान पे है यानि कि जो ACI समों के देश है इनमें भारत जो है वो 14 अप्तान पे है और इसमें टॉप पे है एरान तो ये additional fact ने ये खाली जो है UPSC वगरे के exam में पूछे जाएंगे और एक और मुख्य बात आपको याद रखने ही जो FIFA इसका मुख्याल है यानि कि headquarter है जूरिच स्विज्जर लेंड में क्योंकि जो one day exams है SSC bank railway के उसमें जो है FIFA का headquarter कई बार पूछा गया है वहाँ पर पूछा जाता है कोई वहाँ पूछा जाता है सीदे सीदे कि FIFA का headquarter कहाँ परिस्तित है यानि कि FIFA का मुख्याल है कहाँ परिस्तित है तो FIFA का मुख्याल है जूरिच स्विज्जर लेंड में और इस पे हम कई बार चर्चा भी कर चुके हैं अगला पॉइंट है टेंथ ग्लोबल फोरम फार फूड एंड एग्रिकल्चर यानि कि खाद और क्रिशी विशाव पर दस्वमा वैस्विक सम्मेलन अब देखते है इस सम्मेलन का आयोजन अस्थल क्या रहा और इसकी थीम क्या रही और किस प्रकार के प्रस्ण यहाँ पर एक्जाम में पूछे जाएंगे खाद और क्रिशी विशाव पर दस्वमे वैस्विक फोरम का आयोजन बर्लीन में 18 से 20 जनुरी 2018 तक किया गए यानि कि आज जो है इसका आखरी दिन है यानि कि The Global Forum for Food and Agriculture Watch held in Berlin from 18 तू 12 जनुरी 2018 और इसके अंतरगत क्रिशी मंत्रीयों के दस्वमे बर्लीन सम्मेलन का भी आयोजन किया जाएगा तथा क्रिशी और सम्माद्नी छेत्रों में सयोग बढ़ाने के लिए जर्मनी, उजबेकिस्तान और अर्जेंटिना के क्रिशी मंत्रियों और प्रमुखों के साथ दुई पक्षी बैटकों का भी आयोजन किया जाएगा और यह सम्मेलन बिस्सों का सबसे बड़ा क्रिसी मंत्री सम्मेलन है यानि कि अब तक इतना बड़ा क्रिसी मंत्रियों का सम्मेलन नहीं हुआ है और इस वर्ज जो है इसकी थीम थी सतत पोसकता जवाब दही और कुसलता के साथ पसुधन के भविस्व को बहतर बनाना तो आपको जो है इसकी थीम भी याद रखनी है तो देखे यहाँ पे अब आपके लिए तीन मुख्य बिंदू हो गए पहला कि खादे और क्रिसी विषय पर दसवें वैस्वी फुरम का आउजन कहां किया गया तो यह किया गया बरलीन में और दूसरा प्रशन पुछेगा कि हाल ही में क्रिसी मंत्रियों का दसवें वार्षिक सम्मेलन कहां पे आउजित किया गया तो ये किया गया Börlin में इसका थीम क्या था इस बार तो इसकी थीम इस बार थी सतत, पोसकता, जबाब दही और कुसलता के साथ पासु धन के भविश को बेहतर बनाना तो ये तीन प्रसट जो है आपके इस्टेच, PCS और UPSC के एकजाम के लिए मत पूढ़ है अगला पॉइंट है केनेट चेनाल्ट, आप देखते हैं केनेट चेनाल्ट कौन है और इनसे सम्मनीत किस प्रकार के प्रस्न एक्जाम में पूछे जाएंगे तो आपको याद रखना है कि जो केनेट चेनाल्ट है इनको अभी हाली में फेस्बुक ने अपने बोर्ड में नुक किया है और ये पहले ऐसे अफरीकी अमेरिकी ब्यक्ति बन गए है जो इस बोर्ड में नुक हुए है तो देखे यहाँ पे आपसे एक्जाम में प्रश्न क्या पूछेगा एक्जाम में प्रशने पूछेगा कि हाल ही में फेस्बुक ने किस अफरीकी अमेरिकी सदसे को अपने बोर्ड में नुक किया है तो ये नुक किया है केने चैनल को और ये पहले ऐसे अफरीकी अमेरिकी सदसे हैं जो फेस्बुक के बोर्ड में नुक किया है अब बात करते हैं फेस्बूक के फेक्ट की देखें फेस्बूक के मुख्यकारी अधिकारी यानि की चीफ एक्जक्यूटिव ऑफिसर है मार्क जकरबर्ग और फेस्बूक की असाबना हुई थी फरवरी 2004 में और फेस्बूक का एड़क्वाटर है कैलिफोर्निया USA में तो फेस्बूक के बारे में इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है देखें इस्पेसिली जो है फेस्बूक के संसापक और मुख्यकारी अधिकारी यानि की मार्क जकरबर्ग का नाम ही एक्जाम में पूछता है और विकास यानि एकोनामिक ग्रोथ अब देखते हैं एकोनामिक ग्रोथ से संब्धित क्या न्यूज है और किसने क्या रेटिंग दी है भारत को भारत रेटिंग सा और अनुसंधा ने 2018-19 में देश के आर्थिक विकास में 7.1% सुदार का अनुमान लगाया है जो 2017-18 में 6.5% यानि कि इंडिया रेटिंग से एंड रिसर्ट्स हैज प्रोजेक्टिड दा कंट्रीज इकोनामिक ग्रोथ टू इंप्रूज 7.1% इन 2018-19 फ्रॉम 6.5% इन 2017-18 और एजेंसी के मुताबिक 2018-19 के दिरिश्टिकोर में जी एस्टी और दीवालिय अपन सहिंदा जैसे संदशना अरत्मक सुधारों के कारण विकास की गति में क्रमिक तेजी हुई है तो देखिए आपको यहां पर याद क्या रखना है याद रखना है कि भारत रेटिंग और अनुसंदान यहां कि इंडिया रेटिंग से एंड रिसर्च एक जो है क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है इसे अब बात करते हैं भारत रेटिंग और अनुसंदान के बारे में देखिए जो इंडिया रेटिंग रिसर्च है यह फिंच रेटिंग की एक सहाई कंपनी है और इसका मुख्याला है निवियार्क में है और इसके चीप एकस्क्यूटिव ऑफिसर है पाल टेलर तो आपको इत आपसे एक्जाम में यहां पर एक प्रश्ण पूछ सकता है कि भारत रेटिंग और अनुसंदान ने 2018-19 में देश के आर्थी विकास में कितने प्रतिशत के सुधार का अनुमान लगाया है तो आपको यह रखना है कि साथ दस्मनों एक प्रतिशत के सुधार का अनुमान पारे में सबसे मुख्य बात क्या है कि यह जो है भारत की पहली महिला रक्षा मंत्री है ठीक है और यह जो है सुखोई 30 MKI लड़ाको विमान में उडान भरने वाली देश की पहली रक्षा मंत्री भी बन गई है तो यहां पर आपको दो पूइंट मिलें पहला कि निर्मला स की तरह मार जो है यह देश की पहली महिला रक्षा मंत्री है और अभी हाली में उन्होंने सुखोई 30 MKI लड़ाको विमान में उडान भरी है और इसी के साथ जो है यह देश की पहली ऐसी रक्षा मंत्री बन गई है जिन्होंने सुखोई 30 MKI लड़ाको विमान में उडान भर चुकी है देखिए यहाँ पे भी आपको एक point मिला कि जो राश्टपती होता है वो तीनों सेनाओं का सुप्रीम कमांडर होता है तो एक प्रस्चन ये भी पूछाया है एक्जाम में कि वंडे एक्जाम में कि जो देश की तीनों सेनाओं है जल्थर और वाइस है न इनका राथूनीक फाइटर जेट है जो परमाडू हमले में भी सक्षम है और पिछले सालयानी 2017 के अंत में सुखोई 30 MKI लड़ाकु विवान से ब्रहमोस मिसाइल का परक्षड किया गया था और भारत ने एक रिकार्ड भी कया था उसके साथ कि भारत जो है दुनिया का पहला ऐसा देश बन गया था जिसके पास जल थल और वाइव तीनों से लांच करने वाली मिसाइल है तो और एक मुखे बात है कि जो निर्मला सीता रमड इन्होंने ये उडान भरी है जोदपूर एयर फोर्स बेस से जोदपूर जो है ये राजस्तान में है तो आपको देखे यहाँ पहले याद रखना है कि देश की पहली मैला रक्षा मंत्री है निर्मला सीता रमड और ये पहले ऐसी रक्षा मंत्री बन गई है जिन्होंने सुखोई 30 MKI लड़ा को विमान से उडान भरी है कि यहाँ पर कई सारे प्रस्ण आपको मैंने बता दिये निर्मला सीता रमड से स मंदी तो आपको सारे के सारे फैक्ट याद रखने हैं देखे मैक्सिमम संभावना क्या है कि यही पूछेगा कि भारत की पहली ऐसी रक्षा मंत्री काउन है जिन्होंने सुखोई 30 MKI लड़ा को विमान से उडान भरी तो यह है निर्मला सीता रमड बाकी आप यह भी याद मंत्री बेंजामीन नेतानियू ने गुजरात के एहमदाबाद की देऊ-धोलेरा गाउं में आई-क्रियेट सेंटर का उधगाटन किया यानि कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद मोदी एंड हीज इस इसराइली काउंटर पार्ट बेंजामीन नेतानियू इनेगुरेटेड़ आई-क्रियेट सेंटर एट देऊ-धोलेरा विलेजिन एहमदाबाद गुजरात और इस आई-क्रियेट सेंटर का लक्ष है भारत में ऐसे माहौल तंदर को बनाना जिससे बड़ी संख्या में गुडोत्तापूर उध्यमी पैदा हो तो यहाँ पे आपसे एक्जाम में एक पुछेगा कि छाल ही में भारत के प्रदानमंत्री मोधी और इसरायल के प्रदानमंत्री बेंजामी नेतानियूने गुजरात के किस अस्थान पर आई-क्रियेट सेंटर का उतगाटन किया है तो यहुजरात के एहमदाबाद में किया है और एहमदाबाद की देव धोलेरा गाउं में ठीक है तो कुजराद के एहमदाबाद के देव धोलेरा गाउं में मोदी और इस्राइल के प्रदानमंत्री बेंजामी नितानियों ने आई किरेट सेंडर का उत्गाटन किया है अब थोड़ा सा आई किरेट सेंडर के बारे में जानते हैं देखें जो आई किरेट स यह एक स्वतंत्र संस्था है ठीक है यानि कि एक स्वतंत्र संस्था है यह जिसका उद्देश से है उद्यमियों को creative innovation उत्पादन डिजाइन और नए तकनीकी की जरिये खाद ये सुरक्षा जल कनेक्टिविटी cyber security, IT और electronics, non-conventional energy, biomedical equipment और device आदी शेतरों में मदद करना यानि कि जो यह i-create center है यह skill provide करेगी उद्यमियों को ताकि वो जो है नए टेकनोलोजी के माध्यम से अपने उद्यमियों को जो है और आगे बढ़ा सकें तो एक लाइन में आपको जो है i-create के बारे में यह जारना है कि i-create center जो है यह उद्यमियों को skill provide करेगा बिभेने शेतरों में जिससे वो जो है अपने business को और आगे बढ़ा सकें अगला point है इलाहाबाद bank अब देते हैं इलाहाबाद bank क्यों चर्चा में है और इससे सम्मधित क्या news है इलाहाबाद bank कर्मचारी stock बिकल्प योजना यानि कि ESOP पेस करने वाला पहला सरकारी bank बन गया है यानि कि अलाहाबाद bank become the first public sector bank to offer an employee stock options scheme यानि कि ESOP और कर्मचारी stock बिकल्प योजना के तहर जो है इलाहाबाद bank अपने कर्मचारियों को 5 करोड सामाने से चारी करेगा तो यहाँ पे आपसे exam में एक present पुझा सकता है कि भारत का वा कौन सा पहला सरकारी bank है जिसने अपने कर्मचारियों के लिए कर्मचारी stock बिकल्प योजना यानि कि implies dark option scheme launch किया है तो यह bank है इलाहाबाद bank और इलाहाबाद bank जो है इसका मुख्याला है कोलकाता में देखें नाम तो इलाहाबाद है लग रहा है कि यह उत्तर प्रदिस में होगा लेकिन आप इसमें confused मत हुईएगा इलाहाबाद bank का headquarter यानि की मुख्याला है कोलकाता में और इसके मुख्य कारेकारी यानि की चीफ executive officer है उसा सुब्रमन्यम तो इतनी चीजें आप इलाहाबाद bank के बारे में भी याद रखेगा लेकिन सबसे पहले याद रखेगा कि इलाहाबाद bank जो है यह भारत का पहला ऐसा सरकारी bank बन गया है जिसने कर्मचारी stock बिकल्प योज किया है और इस योजना के तहर जो है इलाहाबाद bank अपने कर्मचारीों को पांच करोड सामान सेर जारी खरेगा अगला पॉइंट है चंडी लाहिडी यह देखते हैं चंडी लाहिडी कौन है और किसली ज़र्चा में है प्रतिष्टित कार्टूनिस्ट और लेकक चंडी ल चंडी लाहिडी का निधन हो गया 21 छेतर से बिलांग करते थे तो यह जो है कार्टूनिस्ट और लेखक थे अगला पॉइंट है कासी नाथ कौन है और किसली ज़र्चा में है और इन से सम्मंधित क्या प्रशन एक्जाम में बनेंगे जाने माने कंड़ फिल्म अबनिता नि फिल्म अभिणस के अध़ पुछा सकता है कि हाल ही में का निधन हो गया, इनके च्छेतर से बिलांग करते थे तो इनके प्रफिशन के बारे में याद रखेगेगा क्योंकि जो ब्यक्ति मर्ता है तो mostly उसके profession के पूछता है और ये जो है Karlनाठक के कundhpura के रहने वाले थे देखिए Karlनाठक का बात हो लिए तो Karlनाठक के fact भी नहीं दिख लेते हैं करनाठक की r tejणी है प्रगती कोर मंच को खिशने लांच किया है और इस से सम्मंधित क्या फैक्ट और भी है जो एक्जाम में पूछे जाएंगे आंदर प्रदेश के मुख्यमंत्री एन चंदरबाबु नाइडू ने ई प्रगती कोर मंच का सुभारम किया जो सभी नागरिक सेवाओं के लिए एक कामन आनलाइन पोर्टल होगा और यह पोर्टल सरकार की कारे कुशलता और उपलवजियों की जानकारी देगा तो देखे सबसे पहले आपको याद रखना है जो इप्रगती कोर मंच है यानि की इप्रगती कोर मंच है यह एक जो है आनलाइन पोर्टल है और इसको लांच किया है आंदर प्रदेश के मुख्यमंत्री एन चंदरबाबू नाइडू ने और इसका काम क्या है इसका काम है कि यह जो है सरकार की कारे कुशलता और उपलवजियों की जानकारी देगा जनता को तो आपसे यहाँ पर इक्जाम में एक प्रेशन पूछा है सकता है कि हाली ही में किस राज सरकार ने सरकार की कारे कुशलता और उपलवजियों की जानकारी देने वाले वेब पोर्टल इप्रगती कोर मंच को लांच किया है तो यह लांच किया है आंदर प्रदेश की गवर्मेंट ने और आंदर प्रदेश के मुख्यमंत्री एंच अंदर बावु नाइड़ों ने इसका भी हाली में सुवारम किया है अब बात करते हैं उन्द्र प्रदेश के FAC की देखी उन्द्र प्रदेश के गुवर्णर है E.S.L. Naresyman इनके बारे मैं हम कई बार चर्चा भी कर चुके हैं अगला पॉइंट है Nigala Samuel गघर आप, अब ड़ेकते हैं, निकाला Samuel तो देखें बहुत बड़ी खबार है कि किसी भारती को जो है सुट्जालेंड के संसद में पहली बार चैनित किया गया है तो आपको जो है इसको याद रखना है क्योंकि यह फर्स्ट अपॉइंड माली बात यहां पे हो रही है तो यहां पे आपसे एक्जाम में एक प्रश्ण पूछ सकता है कि हाल ही में किस भारती बेक्टी को सुट्जालेंड की संसद के लिए चैनित किया गया है तो यह है निकाला सेमूल गगर तो इनका नाम आप याद रखिएगा अब बात करते हैं सुट्जालेंड की फैक्ट की देखें सुट्जालेंड की राजधानी बर्न है और सुट्जालेंड की करंसी है स्विस फ्रेंक अगला पॉइंट है तमिल नाडू अजए तमिल नाडू जो जूड़ी क्या नियुज है तमिल नाडू 11 से 14 अपरेल 2018 तक अर्दवार्सिक रक्षा परदर्थनी रक्षा एक्सपो की मिचबानी करेगा यानि कि तमिल नाडू विल होस्ट दबाई अनुवल डिफेंस इग्जिबिशन डिफेंस एक्सपो फ्राम 11 तू 14 अपरेल 2018 और इसमें असी दिशों के भाग लेनी की संभावना है तो देखिए यहाँ पे बात होगी है डिफेंस की तो डिफेंस मिनिश्टर का नाम आपको यादखना होगा देखिए हमारे भारत की रक्षा मंत्री है दिर्मला सीता रमाण जिनके वारे में भी हमने बात किया है कुछ दिर पहले अगला पॉइंट है वियोरिका डांसिला देखते हैं वियोरिका डांसिला काउन है और इसे संबंदित क्या परसन इक्दाम में पूछे जाएंगे वियोरिका डांसिला को रुमानिया की पहली महिला पर्दान मंत्री के रूप में नामित किया गया है यानि कि वियोरिका डांसिला नॉमिनिटेड एज रुमानिया फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर और यह स्थान लेगी मिहाई टूडोज का ठीक है यानि कि सी विल सक्स तो आज का current efficiency नहीं समाप्त होता है कल मैं फिर आपके लिए daily current expression लेकर आऊंगा आपका काम है वीडियो को like करके इसको share कर देना तो आप जल्दी से वीडियो को like करके इसको share कर दिए Thank you